अलो एवरीवान माइनेमेस मनेस मैं इस वीडियो पर बात करने वालाओं वारसी काखलन प्रोजेक्ट प्रयोजना कार्य सत्र दो हजार बाईस तेवेस कक्छा सात्वी विशे विज्ञान का उत्तर इस वीडियो पर बताने वालाओं तो श्टुडेंट वीडियो को लाइक, स और योटूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले इसका प्रयोजना कार्य दिया गया जिसका उत्तर इस वीडियो पर देखेंगे तो वीडियो को सुरू करते हैं, दो प्रश्णों का जिसका पहला प्रश्ण है जन्तु कोसिका और पादप कोसिका का सचित्र वर्णन कीजिए तो इसका आपको लिखते भी जाना है, सबसे पहला देखते हैं यहाँ पर कोसिका बित्ती जो सेल्योलोज का बना होता है पादब कोसिका में कोसिका भित्ती पाया जाता है जन्तु कोसिका में कोसिका भित्ती नहीं पाया जाता है सेलुलोज की बनी होती है कोसिका भित्ती कोसिका जिल्ली दोनों में पाया जाता है आपकी पादब कोसिका में भी कोसिका जिल्ली होती है और जन्तु कोसिका में भी कोसिका जिल्ली पाया जाता है लवक क्लोरोप्लास्ट केवल पादप कोसिका में पाया जाता है पादप कोसिका पादप कोसिका में लवक यानि की क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है जन्तु कोसिका में नहीं पाया जाता है फिर आपका है अंतपद्रविय जाली का आपके पादप कोशिका और जन्तु कोशिका दोनों में पाया जाता है केंद्रक दोनों में पाया जाता है आपका पादप कोशिका और जन्तु कोशिका में केंद्रक पाया जाता है गौल जी का है दोनों में होता है पादप कोशिका और जन्तु कोशिका में दोनों में पाया जाता है आपका गौल जी का है पावर हाउस कोशिका ग्रीह कहते हैं दोनों में पाया जाता है आपके पादप कोशिका और जन्तु कोशिका ये है आपका जन्तु कोशिका और ये है आपका पादप कोशिका लाइसोस्वम जिसे आत्मात्य की थैली कहते हैं ये आपका पाया जाता है पादप कोशिका और जन तो कोशिका में नहीं पआय जाता है, कोशिका जिली दोनों में पाय जाता है लवक की वल पाधप कोशिका में क्लोरोपलास्ट आपका पाया जाता है अंतरप्रदविय जालिका होता है केंद्रक होता है गौलजिका है रिक्तिका कोशिका द्रवे माइटोकांड्रिया लाइसोसों इनहीं को देखकर आपको लिख लेना है इसके बारे में सजीयों में पायजाने वाले अंगों और उसके कारियों को लिखना है सजीयों में कौन कौन से अंग पायजाता है तो मैं सजीयों में मनुष्य का उधारन लेखर आपको समझाना चाहता हूँ तो इसको आप मनुस्य के उधारन से आपको समझाना है सबसे पहला आपका सज्यव में प्रमूख अंग होता है वो पाचन तंत्र होता है मनुस्य में भोजन ग्रहन करने उसे पचाने वं बिना पचेवे भोजन को सरीर से बाहर निकालने का विसेश अंग होते हैं ये सभी मिलकर पाचन तंत्र कहलाते हैं पाचन तंत्र में कौन-कौन से अंग होते हैं तो मुख होता है आपका ग्रसनी होता है जो पाचन अंग का काम करता है ग्राशनली एवं अमासा होता है आत होता है और मलद्वार होता है इस तरह से आपको पहले इसका चार्ट भी बना लेना है पाचक ग्रंतियां में लार ग्रंतियां पाय जाता है यक्रित होता है पित्तासा होता है अगनासा होता है ये पाचन तंत्र का हिस्सा हुआ आपका फिर आप क्या बात करते है परी संचरन तंत्र जिसमें आपका हिर्द धमनिया, सिराएं वर रक्त को सिखाएं मिलकर परी संचरन तंत्र का निर्मान करती है परी संचरन तंत्र का कार्य है उपयोगी पदार्थों को रक्त के माध्यम से सरीर के विभिन अंगों तक पहुचाना और अनुप्योगी पदार्थों को उस सर्जी अंगों तक ले जाना ये परिसंचरन तंत्र का कार्य हुआ फिर आपका है रैसपिरेटरि सिस्टम यानिकी स्वसन तंत्र जब हम सांस लेते हैं तब हवा के साथ औकसिजन नाक और स्वासनली से होती हुई फेपड़े में जाती है और जब हम सांस चोड़ते हैं तब हवा के साथ कार्बन डाय ओक्साइड इसी मार्ग से सरीर से बाहर निकल जाती है तो ये हुँ आपका रैस्पिरेटरि सिस्टम फिर है आपका उस सर्जन तंत्र हमारा सरीर अपसिष्ट पदार्थों का उस सर्जन अनेक रूपों में करता है मलासे में एकत्रित होने वाला मल, ठोस, गुदा द्वा से, कार्बन डाय ओक्साइड गैस, फेफडों से, पसीना, द्रव तवचा से उस सर्जित किया जाता है सरीर का एक अन्य अपसिष्ट पदार्थ मुत्र है इसको सर्जित करने के लिए सरीर में मुत्र उस सर्जन तंत्र पाए जाता है जिसमें एक जोड़ी व्रिक, एक जोड़ी वहनिया, मुत्रासे, मुत्र मार्ग पाए जाते है ये आपका उस सर्जन तंत्र के बारे में आपको लिखना है इसी तरीके से आपको पूरा इसको नोट कर लेना है तो ये पूरा चीजों को आप स्क्रिंसोर्ट ले सकते हैं इस तरह से आपको पहले पाचन तंत्र के बारे में बताना है तो पाचन तंत्र में होता क्या है मनुस इसमें भोजन गरहन करने उसे पचाने बिना पचे भोजन को सरीर से बाहर निकालने के लिए विसे संगउता जिसे पाचन तंत्र कहती है इसके बारे में आपको लिखना है फिर परी संचरन तंत्र हिर्दय धमनिया सिरायव रक्त को सिकाये मिलकर परी संचरन तंत्र का निर्माण करती है परिसंचरंतंत्र का कारे उपयोगी पदार्थों को रक्त के माध्यम से सरीर के विभिन अंगों तक पहुचाना और अनुपयोगी पदार्थों को सरजी अंगों तक ले जाना फिर है आपका स्वसंत्र अंत्र जब हम सांस लेते हैं तब हवा के साथ ऑक्सिजन नाक और स्वासनली से होती हुई फेपड़ों में जाती है और जब हम सांस छोड़ते हैं तब हवा के साथ कारबन डाई ऑक्साइड इसी मार्गस से सरीर से बाहर निकल जाती है फिर आपका उसरजन तंत्र, हमारा सरिर अपसिष्ट पदार्थों का उसरजन अनेक रूपों में करता है, मलासय में 61 होने वाला मल जो ठोस अवस्था में होता है, गुदधवार से, कारबन डियकसर जो guessी अवस्था में, गैस के रूप में फेपडों से पसीन द्रॉप सरजित कर लिया जाता है सरीर का एक अन्य अपसिष्ट पदार्थ मुत्र है इसको सरजित करने के लिए सरीर में मुत्र उस सरजन तंत्र पाया जाता है जिसमें एक जोड़ी आपका व्रेक होता है एक जोड़ी वहानिया मुत्रास है और मुत्र मार्ग पाया जाता है फिर आप आपका तंत्रिका तंस नर्फ सिस्टम इसमें आपका मस्तिक्स होता है मेरुरज्यू तंत्रिकाएं और समवेधी अंग होता है तो तंत्रिका तंत्र में आपका मस्तिक्स होता है मेरुरज्यू होता है तंत्रिकाएं और समवेधी अंग होता है फिर सैंस ओरगेन आक नाक कान जीब और तवच्चा हमारे समवेधी अंग कहलाते हैं, तो इसको भी आपको लिखने है समवेधी अंग यानि कि सेंस ओर गेन, आईस, नोज, इयर, टंग, एनस्कीन ये हमारे समवेधी अंग कहलाते हैं, फिर आपका है प्रजनन तंत्र यानि कि रिप्रोडक्टिव सिस्टम तो इसमें आपका क्या होता है सभी जिवधारी प्रजिनन किरिया द्वारा अपने समान जीव को उत्पन करते हैं नर में मुख्य प्रजिनन अंग व्रिशन और मादा में अंडासय होते हैं तो थैंक्स पर वाचिंग वीडियो सब्सक्राइब दा चैनल थैंक्यू सो मच वीडियो को लाइक सेयर और दोस्तों में सेयर कर दीजे धन्यवाद